मुसलमानों के फेर में फंसी कांग्रेस, 10% आरक्षण की शर्त महंगी है, किसकी तरफ जाएंगे मुसलमान? महाराष्ट्र चुनाव में वैसे तो कुल 6 मजबूत राजनीतिक दल आमने सामने हैं, लेकिन इन पार्टियों से मिलकर 2 गठबंधन बने हैं। पहला महायुति, जबकि दूसरा महाविकास अघाड़ी। महाविकास अघाड़ी में कांग्रेस, उद्धव गुट की शिवसेना और शरद गुट की एनसीपी शामिल है। इस गठबंधन को समर्थन देने का ऐलान ऑल इंडिया उलेमा बोर्ड ने किया है, लेकिन उसने गठबंधन के सामने कुल 17 शर्तें रखी हैं। इन्हें मानने पर ही समर्थन की बात कही है। ऑल इंडिया उलेमा बोर्ड चाहता है कि महाविकास अघाड़ी वक्फ बिल का विरोध करे। एमवीए सरकार बनने पर शिक्षा और नौकरियों में मुसलमानों को 10% आरक्षण दे। ऑल इंडिया उलेमा बोर्ड ने एमवीए की सरकार बनने पर आरएसएस पर प्रतिबंध लगाने की मांग की है। इसके अलावा दंगों के मामलों में बंद मुस्लिम कैदियों को रिहा करने की शर्त भी रखी है। मस्जिदों के इमामों और मौलवियों को प्रतिमाह 15,000 रुपए वेतन दिए जाने की मांग भी रखी है। पुलिस भर्ती में मुस्लिम युवाओं को प्राथमिकता और महाराष्ट्र वक्फ मंडल के विकास के लिए 1,000 करोड़ का फंड भी शर्त रखी है। इतना ही नहीं, मांग रखी है कि मुसलमानों के खिलाफ बयान देने वाले बीजेपी नेताओं के खिलाफ कार्रवाई की जाए।
इस प्रकार से उलेमा बोर्ड ने अपने 17 सूत्री मांगों को दिया है शरद पवार और शिवसेना और कांग्रेस के जो गुटों को, और अपनी मांग रखी है कि हमें 10% मुसलमानों को आरक्षण दिया जाए और वक्फ बोर्ड की बिल का विरोध किया जाए और तमाम ऐसे जो मुस्लिमों के अपने एक नए राष्ट्र बनाने के लिए, जो गजवा हिंद बनाने के लिए उनको चाहिए। एक तरफ तो पाकिस्तान लिया, दूसरे भारत में धर्म के आधार पर आरक्षण की मांग कर रहे हैं। ये कहीं ना कहीं कांग्रेस या जो विपक्षी गठबंधन है वो ये चाहते हैं कि देश में पुनः एक पाकिस्तान का निर्माण कैसे हो।
अब महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने इस पर ऑल इंडिया उलेमा बोर्ड को चिट्ठी लिखकर हामी भरी है, जिसे बीजेपी ने मुद्दा बना लिया है। रविवार को बीजेपी के घोषणा पत्र के ऐलान के दौरान गृह मंत्री अमित शाह ने आरक्षण के मुद्दे पर कांग्रेस और महाविकास अघाड़ी गठबंधन पर निशाना साधा।
अभी अभी ये सारे उलेमाओं की कॉन्फ्रेंस नाना पटोले को मिली और उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में ओबीसी, पिछड़ा वर्ग, दलित और आदिवासी का आरक्षण खत्म कर कर मुसलमानों को आरक्षण देना चाहिए। और ये नाना पटोलों ने उनको पत्र भी दे दिया कि हमारी सरकार आएगी तो हमें तुरंत कर देंगे।
महाराष्ट्र के रण में कुल 4140 उम्मीदवार मैदान में हैं, लेकिन बीजेपी और उद्धव ठाकरे गुट की शिवसेना ने एक भी मुस्लिम उम्मीदवार मैदान में नहीं उतारा है, जबकि कांग्रेस के टिकट पर कुल 8 मुस्लिम उम्मीदवार मैदान में हैं।